हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरे चैनल desi gharelu Gyan में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक और जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, आज का जो विषय है मेरा वो सफेद दाग के ऊपर है। तो अगर आप सफेद दाग से पीड़ित हैं या आपका कोई रिश्तेदार परिवार वाला कोई पीड़ित है तो आपको ये आप उसको ये वीडियो ज़रूर दिखाएं। तो दोस्तों, सफेद दाग एक ऐसा अभिशाप है ना दोस्तों, जिसको मैंने झेला हुआ है। मेरे भैया के सफेद दाग था और हम लोगों ने बहुत परेशान हम लोग बहुत परेशान हुए थे दवा कराने के लिए, लेकिन ठीक नहीं हुआ। फिर अंत में हमको एक बाबा मिले और उन्होंने ये पत ये जो देख रहे हैं पत्ती वाला ये पेड़ जो आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए ये पेड़ है पतला सा। तो दोस्तों, इन्होंने यही इसी पेड़ की छाल छाल से हमारे भैया का इलाज कर दिया। तो दोस्तों, मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को इसके बारे में बताया जाए, इसलिए मुझे पता है कि जिसके सफेद दाग रहता है वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इसको पहचानने के लिए देख लीजिए कैसे पहचानना है, फिर मैं उसके बाद बताऊंगा आपको करना क्या है। दोस्तों, ये देखिए, इसे हमारे यहाँ जंगली अंजीर के नाम से जाना जाता है और इस ये ऐसा पेड़ है कि आप इसके पास जाएंगे तो ये अजीब तरह की सुगंध देता है। दोस्तों, बहुत प्यारी सुगंध रहती है इसकी, बहुत अच्छी तरह का मह तरीके से महकता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस सफेद दाग के ऊपर बताने जा रहा हूँ सफेद दाग का इलाज आपको कैसे करना है। अगर आपको सफेद दाग है या आपके रिश्तेदार परिवार में किसी सफेद दाग किसी को सफेद दाग है तो आप एकदम निश्चित हो जाइए और किसी डॉक्टर और किसी वैद्य के चक्कर में मत पड़िए। दोस्तों, इसलिए हमारे भैया ठीक हो गए जिनको बचपन से सफेद दाग था, तो आप भी ठीक हो सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए मैं बताता हूँ आपको। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये पेड़ ढूंढ लेना है। ये देखिए, हमारे यहाँ इसे जंगली अंजीर बोला जाता है। मैं आपको एक बार फिर से दिखाने की कोशिश करता हूँ दूर से थोड़ा कहीं हो सकता ताकि आप लोग पहचान सकें। देखिए दोस्तों, ये बरगद की तरह होता है, लेकिन ये बरगद नहीं है दोस्तों, ये जंगली अंजीर हमारे यहाँ बोला जाता है इसको। और इसमें अंजीर की तरह फल भी लगते हैं, जैसे गुलर का फल होता है, अंजीर का फल होता है, वैसे इसके फल लगते हैं। तो दोस्तों, चलिए मैं देर न करते हुए आपको बताता हूँ करना क्या है आपको। तो दोस्तों, करना आपको क्या है कि आपको इस पेड़ की इस पेड़ की देखिए, ये ये पेड़ है, अभी बहुत पतला पेड़ है, बहुत ढूंढने पर ये मिला है। बहुत जान लीजिए दोस्तों, ये जंगली पेड़ है और बहुत ढूंढने पर मिला है, नहीं तो हमको पहले बहुत दूर जाना पड़ता था दवा लाने के लिए, लेकिन ये मिल गया तो हम लोग अपना दवा यहीं से निकाल लेते हैं। हमारा यहाँ जंगल है तो हमारे यहाँ मिल जाता है। दोस्तों, इस पेड़ की छाल को आपको निकालना है, छाल आप निकाल लीजिए, उसके बाद आप ले जाइए। आपको एक बात का ध्यान रखना है, आप ले जाइए, उसके बाद छाल आप ले जाइए, छाल को आप सुखा लीजिए, आप धूप में रख दीजिए, सूख जाए। फिर आप छाल को सुखाने के बाद आप रख लीजिए। फिर जब आपको लगाना है दोस्तों, आप एक बात का बहुत ध्यान रखिएगा कि आप इसे दिन के उजाले में नहीं लगा सकते। आपको लगाना है सनसेट होने के बाद या सूरज निकलने के पहले। सूरज बैठने के बाद या सूरज निकलने के पहले आपको इसको लगाना है। लगाना कैसे है, आप थोड़ी सी छाल लीजिए, उसको सिलबट्टे पर खूब बढ़िया पिस से पिसवा लीजिए। पिसवाने के बाद आपको जहाँ सफ़ेद दाग है वहाँ लगा लीजिए। लेकिन दोस्तों इस बात का सदैव ध्यान रख रहे कि आपको दिन बैठने के बाद और सूरज निकलने के पहले ही इस दवा का इस्तेमाल करना है। इसका कुछ नियम होता है दोस्तों, हम नहीं जानते क्या नियम होता है, लेकिन मैं आपको जो बता रहा हूँ, आप इतना मानिए कि आपको इस दवा का इस्तेमाल सूरज निकलने के पहले और सूरज बैठने के बाद करना है, अंधेरे में करना है दोस्तों, इससे पहले नहीं करना। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी आपको इसकी छाल निकाल के दिखाता हूँ। दोस्तों आप किसी चक्कू की मदद से ऐसे छाल निकाल सकते हैं। देखिए मैं बताता हूँ आपको, ये देखिए दोस्तों मैं निकाल रहा हूँ छाल। मैं अभी यहाँ निकाल के ले जाता हूँ यहाँ से, मुझे काम रहता है छाल का, तो भैया हमारा ठीक हो गया, लेकिन मैं दवा देता हूँ दूसरों को। तो देखिए दोस्तों आपको ऐसे निकालना है छाल। ये पेड़ बहुत पतला है, नहीं सही नहीं निकल पा रही है। तो देखिए ये छाल ऐसे निकालना है आपको। मैं ज़्यादा ख़राब नहीं करूँगा, इसलिए दोस्तों ये बहुत ही दुर्लभ जड़ी बूटी है। और देखिए इसमें कितना बढ़िया दूध निकल रहा है, अभी आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, देखिए दोस्तों, ये दोस्तों ये देख पा रहे होंगे आप कितना बढ़िया दूध निकल रहा है। दोस्तों आपको इसकी छाल ऐसे निकाल लेना है। मैं आपको छाल दिखाता हूँ जो गिरी हुई है। ये दोस्तों यही छाल आपको ले जाना है, ले जाके सुखा लेना है। सुखाने के बाद आप इसको जब आपको लगाना हो तो आप सिलबट्टे पर इसको बढ़िया से पिसवाइए, उसके बाद आप लगा लीजिए। लेकिन आप दिन के उजाले में नहीं लगा सकते इसको, आपको सिर्फ रात में लगाना है। रात में आप सनसेट होने के बाद और सूरज निकलने के पहले ही लगाएं। तो दोस्तों ये रही मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों मेरी यही आशा है आप लोग सदा स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। दोस्तों मैं आप आपके लिए यही आशा करता हूँ, अगर आप सफ़ेद दाग से पीड़ित हैं तो आप हमें, मैं अपना उस समय अपना डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूंगा। दोस्तों अगर आप पीड़ित हैं, अगर आपको ये दवा नहीं मिल पा रही है तो मैं आपको भेजने की कोशिश करूंगा, मैं आपसे एक पैसे नहीं लूँगा। दोस्तों अगर आप चाह, अगर आप ये सोच रहे होंगे कि पैसा ठगने का तरीका, दोस्तों मुझे पैसा नहीं चाहिए, इसलिए मैं ये सब झेल चुका हूँ। तो दोस्तों मैं अपना डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूँगा, अगर आपके पास ये वीडियो पहुँच रही है, आप सफ़ेद दाग से पीड़ित हैं तो आप हमें कॉल करिए। अगर आप, मैं कोशिश करूँगा आपको ये दवा भेज दूँ। धन्यवाद दोस्तों, आप हमारे चैनल का ध्यान रखें, मैं आपका ध्यान रखूँगा। धन्यवाद।